जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. फिर से आप सभी को अपने अप, अपने यूट्यूब चैनल Jobteria परिवार में स्वागत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, झारखंड सहायक आचार्य परीक्षा से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चंस जो है यहाँ पे पूछे जा रहे हैं और तैयारी में बहुत सारी परेशानियाँ भी आ रही है, I know, क्योंकि यहाँ पे जो है सिलेबस और उसके जो परीक्षा पैटर्न है और जितने यहाँ पे एग्ज़ाम में सब्जेक्ट पूछे जा रहे हैं उसके बेसिस पर परेशानी आना लाजमी है। तो इन इन सभी पॉइंट पर इस वीडियो हम लोग चर्चा करेंगे। साथ ही साथ जो है ये परीक्षा कब तक आपकी होने वाली है इस पे भी बात करेंगे और कौन सी एजेंसी ये परीक्षा लेने वाली है इस पे भी चर्चा करेंगे। तो पूरे वीडियो का अंत तक वॉच कीजिएगा। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम जुड़े होंगे दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि सहायक आचार्य से रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आपको मिस ना हो, आपको मिलती रहे। सबसे पहली अगर बात करें तो सहायक आचार्य का यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपका सिलेबस बहुत ही वास्ट है। अगर यहाँ पे आप गौर कीजिएगा तो आपको मालूम ही है कि वन टू फिफ्थ के लिए जो है आपके थ्री पेपर्स होने हैं और थ्री पेपर्स में जो है आपके हर एक पेपर में दो दो घंटे का समय यहाँ पे दिया जाएगा। फर्स्ट पेपर आपका लैंग्वेज पेपर है, जो आपके मैट्रिकुलेशन में जो भी सब्जेक्ट रहा है उसके बेसिस पर लैंग्वेज पेपर एक रख सकते थे आप और उसी के रिगार्डिंग आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। वहीं सेकंड पेपर आपका क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा को रखा गया है, जो कि आपके hundred question hundred marks carry करेंगे, उसके लिए भी आपको दो घंटे का समय दिया गया है। और थर्ड पेपर की अगर बात करें तो मैथ और साइंस से आपके सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस रहेंगे और आपका सामाजिक विज्ञान से आपका जो है सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस रहेंगे और आपका जो है समसामयिकी और सामान्य ज्ञान से जो है आपका पचास प्रश्न यहाँ पे पूछा जाएगा। तो इस तरह से आप अगर देखेंगे तो आपके छः घंटे का यहाँ परीक्षा हो रही है। तो सिलेबस यहाँ पे तो वास्ट है ही और आपके पास जो है इस सिलेबस को टैकल करने के लिए आपको काफ़ी परेशानी हो रही है, I know. दूसरे अगर बात कर लें सिक्स टू एट की बात करें तो सिक्स टू एट में जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि इसमें फोर पेपर्स रहने वाली है, जिसमें प्रत्येक पेपर की अगर बात करें मेजरली अगर फोर्थ पेपर की अगर बात करें तो फोर्थ पेपर में आपका तीन घंटे का समय दिया जाएगा और ये पेपर बहुत ही ज़्यादा जो है वास्ट है, बहुत सारे इसमें जो है सब्जेक्ट्स को जो है इंक्लूड किया गया है और बहुत सारे टॉपिक को जो है इसमें इंक्लूड किया गया है, चाहे आप साइंस के टीचर हो या फिर आप सामाजिक विज्ञान के हो, सभी के लिए जो है यहाँ पे डिफ़िकल्टी फेस हो रही होगी, परेशानी हो रही होगी तैयारी में। क्योंकि अगर overall six to eight teacher middle school teacher की अगर बात करें तो नौ घंटे का आपका यहाँ पे एग्ज़ाम होना है, जो कि अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जो झारखंड में रिसेंटली पार हुई है, जैसे आपका प्लस टू का और प्रिंसिपल का, आगे पीजीटी का भी इवेंट होता है, तो इसके कंपैरिजन में अगर देखिएगा तो सहायक आचार्य सिक्स टू एट का ही जो है यहाँ पे सिलेबस भी वास्ट है और टाइम भी ज़्यादा लिया जा रहा है। ऐसा कोई भी वन डे एग्ज़ाम नहीं है किसी भी स्टेट में जो लगातार नौ घंटे का एग्ज़ाम दिया जाए और इस तरह का वास्ट सिलेबस हो, लेकिन हमारे झारखंड में ये चीज़ हो रही है। इवन यहाँ पे अगर प्लस टू का सिलेबस अगर देखिएगा और six six to eight middle school का, तो दोनों का सेम रख दिया गया है, यानी प्लस टू लेवल का ही यहाँ पे डिफ़िकल्टी रखा गया है और डिटो वही सारे आपके सिलेबस में भी रख पढ़ना है जो आपका प्लस टू में पढ़ना था। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि कैसे यहाँ पे व्यवस्था है कि सबको इक्वल रखा गया है। यहीं अगर आप अदर स्टेट की अगर बात करेंगे, बिहार स्टेट की अगर बात करेंगे, तो बिहार में आपका जो है अगर पेपर अगर देखिएगा तो उसका लेवल जो है आपका जनरल जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस बनते हैं उस लेवल के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इतनी डिफ़िकल्टी लेवल नहीं होती है। लेकिन यहाँ सिक्स टू एट के लिए भी आपका डिफ़िकल्टी लेवल रखा गया है आपका ग्रेजुएट, जो यानी आपका six to eight middle school preparation करने के लिए आपको नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व और साथ ही साथ ग्रेजुएशन का भी जो है पूरे सिलेबस को कवर करना है। तो ऐसे में उन सभी कैंडिडेट के लिए, सभी के लिए परेशानी आ रही है तैयारी करने में, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा वास्ट है। सबसे बड़े सवाल ये उठता है कि परीक्षा तो आपकी यहाँ पे बताई जा रही है सीबीटी मोड में होगी और वन डे एग्ज़ाम होना है, एक ही दिन में सारा एग्ज़ाम होगा। तो समझ सकते हैं उस अभ्यर्थी का, उस भावी शिक्षकगण पे क्या इम्पेक्ट पड़ेगा जो लगातार नौ घंटे एग्ज़ाम में अपीयर होंगे, नौ घंटे एग्ज़ाम में बैठेंगे, उनके मेंटलिटी पे क्या प्रभाव पड़ेगा। और साथ ही साथ आपको जैसे कि मालूम ही है कि एक डिस्ट्रिक्ट का जो है बच्चा दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाके एग्ज़ाम देने जाता है, यानी यहाँ पे जो है सेंटर भी इतने दूर दराज इलाके में रखा जाता है कि उसका तो अलग ही टेंशन रहेगा। तो बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड और बहुत ही जो है यहाँ पे डिफ़िकल्टी रहने वाली है एग्ज़ाम में, लेकिन कोई ऑप्शन नहीं है, आपको तैयारी करना ही है और यही हमारे झारखंड में है, व्यवस्था चलती आ रही है और jssc को ये चीज़ समझना चाहिए और इस पे बदलाव करने चाहिए, क्योंकि आप सिक्स टू एट और जो है हाई स्कूल टीचर कह लें या प्लस टू टीचर कह लें, सबका सिलेबस को आप कॉमन कैसे रख सकते हैं? कुछ तो डिफरेंसेस होने चाहिए। अगर क्लासेस में डिफरेंस हो रही है, सैलरी में डिफरेंसेस हो रही है, तो सिलेबस में भी डिफरेंस होनी चाहिए। तो आप इस बात पे कितना एग्री करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। क्या आप चाहते हैं कि जो अभी का जो सिलेबस है सहायक आचार्य का, इसमें बदलाव होनी चाहिए? तो कमेंट बॉक्स में अपना राय ज़रूर दीजिएगा। साथ ही साथ अभी अगर बात कर लें आपका एग्ज़ाम की, तो एग्ज़ाम आपकी अभी मैं कंफर्म बोल सकता हूँ कि आपकी जो है फरवरी मंथ में एग्ज़ाम पॉसिबल नहीं हो पाएगी। यानी 100% श्योर मान के चलिए कि आपका जो है फरवरी मंथ में एग्ज़ाम नहीं हो रही है। आप पूरी पॉसिबिलिटी जो बनती हुई दिख रही है आपकी, वो मार्च मंथ में है। यानी मार्च मंथ में आपका जो है यहाँ एग्ज़ाम कंडक्ट होगी सहायक आचार्य की। तो बिल्कुल आप लोग तैयारी पे बने रहिए और डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करते रहिए, अकॉर्डिंग टू द सिलेबस करते रहिए और एनसीईआरटी पे बहुत ज़्यादा फोकस कीजिए। बहुत ज़्यादा एनसीईआरटी पे फोकस करने, करना ज़रूरी है। साथ ही साथ आपको जो है प्रैक्टिस सेट पे फोकस करना है, बिकॉज़ आज, आज तक कोई भी स्टूडेंट ऐसे नहीं सुने हैं जिनका विदाउट जो है प्रैक्टिस सेट किए और विदाउट जो है यहाँ सैम्पल पेपर सॉल्व किए किसी का भी सिलेक्शन हुआ है। तो आपका अगर सिलेबस पहले कंप्लीट नहीं हुआ है तो पहले सिलेबस को आपको कंप्लीट करें। साथ ही साथ अगर 60-70% भी सिलेबस कवर किए हैं तो पर भी सेट लगाना ज़रूरी है और अलग से 30-40% जो बच जाता है रिमेनिंग सिलेबस का, उसको भी आपको जो है साइड से करते रहना है। तो इस तरह से करते हैं तो कम समय में आपका प्रिपरेशन भी हो पाएगा। और इसके रिगार्डिंग कुछ भी अगर अपडेट आता है तो इस चैनल के माध्यम से ज़रूर आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन प्रेस करके रखिएगा ताकि इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आए तो आपको मिस ना हो। मिलते हैं इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद। Thanks for watching.